ही फ्रेंद्स वेलकम बैक् टो मैं चैनल तो आज हम बनाने वाले हैं मृट फिश इसके लिए हम रहाएं मृट जिसके लिए हम न ली है मृट विपा इस गोधिया है lasts North London पूरी गंदगी निकाल लेंगे और साथ ही साथ इसकी जो पूछे होती है पीछे वो भी हम इसे निकाल लेंगे और अच्छे से इसी तरह से इसे पूरी तरह से क्लीन कर लेंगे अच्छे से वाश कर लेंगे तो चलिए इसी तरह से बाकी सारे फिश को भी हम क्लीन कर लेते है जब यह पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा तो सबसे पहले यह देखिए आमने जितने भी फिश थी सबको उसी तरह से क्लीन कर लिया है एक प्लेट में ले लिया है अब हम इसे इसका जो भी एकसेस वाटर है वो निकाल देंगे जिसके लिए हमने चनी ली है चनी में हम फिश को डाल देंगे जाती है ताकि जतना भी पानी है इसमें से निकल जाए फिश को चनी से निकाल लिया है अब हम इसमें डालेंगे धन्या पाउडर वन टी स्पून धनिया पाउडर है हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर वन टी स्पून रेड चिली पाउडर वन टी स्पून सॉल्ट वन टेबल स्पून जिंजर कालिक पेस्ट वन लेमिन लिया यहाँ पे इसको स्क्वीज कर लेंगे यहाँ पर लेमन काफी बड़ा था इसलिए हमने हाफ यूज किया है अगर आपके पास छोटा लेमन होगा तो आप पूरा एक भी यूज कर सकते हैं गरम मसाला पाउडर डाल देंगे वन ती स्पून अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे 10 मिनिट्स के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे 10 मिनिट्स हो चुके हैं अब हम इसमें 2 टेबल स्पून बेसन अड़ करेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें थोड़ा सा ओयल अड़ कर देंगे अराउंड वन टेबल स्पून ओयल अड़ किया यहां पर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब बेसन को अच्छे से कोट कर लिया है हमने फिश पे अब इसे और 10 मिनिट्स के लिए छोड़ देंगे यह देखे फ्रेंट्स अब हम एक पैन ले लेंगे उसमें ओयल डाल देंगे ओयल को गरम होने देते हैं यह देखे ओयल अब गरम हो चुका है अब हम इसमें हमारा फिश का मारिनेशन डाल देते हैं इसे इस तरीके से अलग कर लेना है अच्छे से फैला लेना है यह देखे अच्छे से फैला लिया है हमने अब इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है अब इसे टर्न कर लेंगे यह देखे हमने सारे टर्न कर लिये हैं टर्न करने के बाद हम इसमें और हलका सा ओयल डाल देंगे इसे हमें क्रिस्पी होने तक फ्राय करना है यह देखे एक बार और इसे टर्न कर लेंगे यह देखे अब यह बिल्कुल रेडी है इसे गर्मा करम हम अब सर्फ करेंगे आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं बहुत अच्छा लगेगा उससे यह देखे फ्रेंड्स हमारी रेसिपी बिल्कुल रेडी है बहुत टेस्टी लगने वाली है यह तो चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आज का वीडियो करते हैं कम्प्लीट और फिर मिलेंगे एक न्यू और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत और मुझे कमेंट में भी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी